नमस्कार स्वागत है आप सभी का मैं हूँ आपके साथ नेना यादव और खबरों की शिरुवात करते हैं बड़ी खबर के साथ में कोलकता से खबर जहांपर बीजेपी दफ्तर के सामने टीमसी ने जमकर हंगामक किया है टीमसी कारिकरता और बीजेपी के बीच में कारिकरता मोचा समाने के लिए पहुंचता पड़ा लेकिन फुलिस की मौजूदगी में ही बीजेपी और टीमसी की कारिकरता आपस में भड़ते हुए नजर आए धक्का मुक्की तक हुई है यह तस्वीर है आप देखिए ज़रा यह तस्वीर है कोलकता की तस्वीर है और यह जो पूर का विवाद है बीजेपी कारिकरता और टीमसी कारिकरता हों के बीच का रहा बीजेपी दफ्तर के बाहर ही पूरा बीजेपी हो या टीमसी कारिकरता हो को काबो में करने के लिए फिलाल तो यहां पर ऐसा लग रहे कि शार नहीं हो पा रहे किस तरह से माहौल यह पूरा बिगड़ता चला गया आकिर कैसे प्रदर्शन होता रहा परदर्शन करने लगे उस समय वहां पर भाजपा के भी बड़ी असंखे में करकरता उपस्तित है इस दौरन भाजपा और त्रमूल कॉंग्रिस कारगरताओं में जड़ाप होने लगी, दोनों के भी धक्का मुकी होई, पुलिस को भी इस बात की पहले से सुचना थी और पहले से वहाँ पुलिस मुझूद थी, लेकिन इन दोनों के संख्या है उतनी ज्यादा से की आलम यहा आपका शुक्रिया, यह जो तस्वीर है कोलकता की एक्स्क्लियोसिफ तस्वीर न्यूस नेशन पर हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं, दरसल यह जो प्यूरा हंगामा है, यह बीजेपी दफ्तर के बाहर हो रहा है कोलकता में, कारिक्रम था उन लोगों के लिए जो बी बीजेपी दफ्तर के बाहर, पुलिस मौजूद थी, लेकिन यहाँ पर पुलिस की मौजूदगी में, बीजेपी की कारिकरता और टीमसी की कारिकरता आपस में भड़े धका मुकी हुई, नारेबाजी जम कर हुई, हलाकि पूरे मामले को यह कहा जाए कि हैंडल कर लिया है, हलाकि अभी भी नारेबाजी लगातार जारी है, यह तस्वीरें जिस तरह से पश्रिम बंगार में चुनाव नजदीक है, चुनावी विसाद बेच चुकी है, अब ऐसे में टीमसी और बीजेपी के बीच की यह जड़प लगातार सामने आ रही है,